हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू दा मैतमेटिक्स क्लास, स्टेंडर्ड सिक्स्थ तो तुडे हम करेंगे एक्साइज 7.5 कुश्यन नमबर फस्ट है एड़, तो यहाँ फ्रेक्शन्स दिये हैं और आप देख सकते हैं यहाँ जो डिनमेटर है सेम है, तो सिंपली हम एड़ कर सकते हैं इसको, सबसे पहले हम इसको नोट करेंगे तो देखिए जैसे हमें यह दिया है 2.2 by 5 प्लस 1 by 5 तो यहाँ देखिए इसमें equal कसाइन लगाएंगे और एक बड़ा divide कसाइन आप देखिए दो 5 हैं लेकिन यहाँ हमें यह दोनों सेम fraction हैं इसलिए हम यहाँ only a1 by 5 लिख देंगे और उपर हमारा है 2 plus 1 यानि जो हमारे निमेटर हैं वो अलग-अलग हैं इनको दोनों को एक स्काट लिख लेंगे अब यह हो गए 2 plus 3 और निचे हमारा 5 ही रहेगा इन दोनों को add नहीं करना है एक ही बार लिखना है इसको तो या गया हमारा 3 by 5 answer ऐसे ही देखिए जी इसमें दिया है 11 by 15 plus 4 by 15 तो हम क्या करेंगे डारेक निचे 15 लिखेंगे और उपर 11 plus 4 लिखेंगे और दोनों को add कर देंगे तो यह आ गया हमारा 15 by 15 तो अब आप देखिए 15 से 15 में divide जा सकता है इसको काट देंगे तो यह आ गया हमारा 1 answer यहां 5 से 3 में divide नहीं जा सकता था इसलिए हमने इसको ऐसी left छोड़ दिया और इसमें हमारा 15 से 15 में divide जा सकता है इसलिए हमने इसको कट कर दिया next 3 type का देखिए H वाला 1 upon 19 है इसमें हमारे 3 fractions दिये है तो चाहे कितने भी fraction हो अगर हमारे denominator सेम है तो हम direct एक ही बार लिख लेंगे और जो उबर के numerator है सारे एक साथ लिख लेंगे चाहे प्लस में हो या minus में plus में होते ही तो हम add कर लेती हो minus में होते ही तो minus तो आब इसको add कर लेंगे 16 plus 3 19 upon 19 तो 19 से 19 फिर से कट गया या आगया हमारा one answer तो इसी type से आप question number 1 में add करेंगे बहुत ही simple है अब मैं आपको दूसरा बता रही हूँ subtraction का 7 upon 10 minus 3 upon 10 तो यहाँ देखे सेम उसी तरीके से 10 one time लिख लेंगे और 7 minus 3 लिख लेंगे अब 7 minus 3 किया तो 4 by 10 अब देखे 4 और 10 कौन से table में आता हमारे 2 के table में तो 2 2s are 4 और 2 5s are 10 इसको हम 4 by 10 भी लिख सकते हैं और 2 by 5 भी next है D बता रही हूँ मैं आपको 17 upon 27 minus 7 upon 27 27 one time लिखेंगे 17 minus 7 लिख लिए आपने उपर के दोना minus किया तो 10 upon 27 अब देखे 10 upon 27 किसी भी table में नहीं आता है नहीं आपस पर कटेंगे तो इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे तो यहां मैंने आपको plus और minus करना समझा दिया जब denominator same होगा तब आपको simply ऐसे करना है बट यहां देखिए third question number पर हमें दिया है तो आप देख तसने है यहां जो denominator हो different है यानि यहां दोनों denominator same नहीं है इसलिए आप हम इसको कैसे add करते हैं वो बताऊंगी third है हमारा first question है one upon two plus one upon four आप देखिए यहां पर दोनों ही different है तो क्या करेंगे सबसे पहले हम इनका LCM निकालेंगे इस side में तो देखिए two ones are two, two twos are four फिर two से देंगे two ones are two इन दोनों का multiply कर लेगे two twos are four तो जो LCM आया वो कितना है हमारा four तो अब यहां हम LCM रख लेंगे sorry four ठीके अब जो हमारा जैसे हमने पहली exercise में किया है LCM में divide देंगे किस से इसके denominator से तो यह कितना आया two is a four यानि two bar divide गया अब इस two का हम one upon two में multiply करेंगे तो यह आगा two upon four अब ऐसे ही इसके साथ process करेंगे four में four का divide देंगे four बन सा four one आया तो one upon four में हम one का multiply करेंगे तो यह आगा one upon four तो यह क्या आगा है two upon four and one upon four तो यहां हम लिख देंगे two upon four plus one upon four अब यह दोनों देखिए जो डिनोमेटर है हमारे सेम हो गए अब हम इसको इसको इजिली एड़ कर सकते हैं एक बार four ले लिया टू प्लस one तो यह आगा हमारा three upon four पहले लसेम निकालना है और जैसे हमने पहले exercise में equal denominator कीए थे उस टाइप से equal करेंगे equal करने के बाद फिर उसको एड़ करेंगे इसका मैं आपको एक को समझा देती हूँ सी वाला seven upon ten plus two upon five यह दो दिये हैं हमें पहले हम ten and five का LCM निकालते हैं तो यहाँ two से देंगे ten में two fives और ten five का five फिर five से देंगे five बंजा five five बंजा five यहाँ पे बहुती small LCM निकलेंगे आपके सो यहाँ गया हमारा two fives are ten ten में डिवाइड दिया हमने ten से तो यहाँ गया ten one's are ten और ten में डिवाइड दिया हमने five से तो यहाँ गया हमारा five two's are ten तो यहां हम 7 upon 10 में multiply करेंगे 1 का तो यह 7 upon 10 ही आएगा और यहां 2 upon 5 में हम यह लिया है और यहां यह वाला 10 लिया है अब 2 by 5 में हम 2 का multiply करेंगे दोनों साइट पे 2 to the 4 और 5 to the 10 तो यह आगया हमारा 7 upon 10 प्लस 4 upon 10 देखिए दोनों डियोमेटर सेम हो गए हमारे अब हम इसको 10 ले लेंगे 7 plus 4 कर लेंगे तो यह आगया हमारा 11 upon 10 सेम इसी तरीके से हम minus करेंगे 4 question number question में हमारे subtraction है 1 upon 2 minus 3 upon 8 तो यहां भी हम LCM लेंगे 2 4s are 8 2 2s are 4 2 1s are 2 तो यहां 2 2s are 4 4 2s are 8 LCM क्या है हमारा 8 तो देखिए यहां LCM 8 रख लेंगे और इस 2 से divide देंगे तो क्या आएगा 4 और LCM 8 रख लिया और इस वाले 8 से divide देंगे तो क्या आएगा 1 पहले इस से divide देना है फिर इस से नीचे वाले denominator से अब देखिए पूरा fraction लिख ले 1 upon 2 और इसका दूसरा fraction है 3 upon 8 इसमें multiply करना है जो हमारा divide देने के बाद आता है 4 upon 4 और इसमें 1 upon 1 तो यह 4 बन्जा 4 और 2 4 बन्जा 8 यह 3 बन्जा 3 और 8 बन्जा 8 तो यह आगया हमारा 4 upon 8 minus 3 upon 8 अब इसको हम minus कर लेंगे 8 आगया 4 minus 3 is 1 तो यह आगया हमारा 1 upon 8 तो यह minus का है ऐसे ही इसका मैं आपको D number का question बता रही हूँ यहाँ हमाये दिया है 2 minus 5 upon 8 तो यहाँ LCM हमारा 8 ही रहेगा ठीक है LCM 8 यहाँ हमें कुछ नहीं दिया है तो यहाँ हम 1 मान लेंगे 1 से डिवाइड देने पर यह कितना आएगा 8 और यहाँ 5 8 में हम 8 से डिवाइड देंगे तो यहाँ आएगा हमारा 1 तो 2 में हम multiply करेंगे 8 का 2 8s are 16 upon 8 और यहाँ 5 upon 8 में मल्डिन का multiply करेंगे तो 5 upon 8 ही आएगा तो यहाँ गया हमारा 16 माइनस 5 तो हम इसको माइनस कर लेंगे 11 upon 8 तो यह हमारा 11 upon 8 अंसर आ चुका है तो यह सेम यानि like fraction और unlike fraction वाले दोनों ही add और subtract मैंने आपको समझा दिये हैं नेक्स्ट है question number 5 हमारा mixed fraction तो यहाँ पहले mixed fraction को हम simple fraction में change करेंगे फिर उसके बाद हम add करेंगे तो यहाँ देखे पहले mixed fraction को change करेंगे 3 to the 6 6 plus 2 8 upon 3 यह हो गई इसकी simple fraction 9 बंसर 9 और 10 upon 9 तो यह अब simple आ गई अब हम इसका LCM निकालेंगे 3 and 9 का 3 बंसर 3, 33 बंसर 9, 3 बंसर 3 तो LCM आ गया 9 9 को यह लिख लेंगे divide देंगे हम पहले 3 से तो यह आ गया 3, 33 बंसर 9 फिर 9 को यहाँ लिख लेंगे LCM को और फिर इस वाले 9 से divide देंगे तो वर न आ गया अब देखिए 8 अपॉन 3 में हमें किसका multiply करना है 3 का और 9 अपॉन 10 अपॉन 9 में हमें 1 का multiply करना है तो यह तो सेम ही आएगा वही कवही और यहाँ 3, 3 का multiply करना है तो 8, 3 बंसर 24 और 3, 3 बंसर 9 तो यह आगया हमारा 24 अपॉन 9 प्लस 10 अपॉन 9 अब इसको add कर लेंगे 9 का 9 ही रहेगा और उपर वाले हमारे add हो जाएंगी 24 प्लस 10 तो यह आगया हमारा 34 अपॉन 9 तो यह divide नहीं हो सकता है इसलिए इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे तो आपको ऐसे ही mix fraction को simple fraction में change करके फिर उसे solve करना है आपको एक subtraction का बता रही है question number 6 जिसमें first है हमारा 2 by 2 third minus 1 by 7 upon 12 तो हम पहले से simple fraction में change करेंगे से देंगे 2 to the 4, 2 to the 1, 3 to the 6, 6 to the 12 तो LC हम आगया हमारा 12 तो यहां 12 लिखेंगे divide देंगे हम 3 से तो 3, 6 to the 12 फिर 12 लिखेंगे फिर divide देंगे हम 12 से वही आएगा same 1 तो यहां हमारे 8 upon 3 में हम divide देंगे 6 का multiply sorry और 19 upon 12 में हम 1 का multiply करेंगे तो देखेंगे यह तो वही आएगा 19 upon 12 वही आएगा 8, 6 to the 48 और 3, 6 to the 18 तो यहां आगया 40 sorry 3 to the 6 3, 4 to the 12 तो यहां 4, 4 का multiply होगा 8, 4 और 32 और 3, 4 और 12 तो यह 32 upon 12 32 upon 12 plus minus है sorry यहां minus 19 upon 12 इसको minus कर देंगे हम 12 32 minus 19 तो यह आगया आपका 13 upon 12 तो इस टाइप से आपको plus और minus के mix fraction वाले करने है solve next है question number 7 Sarah spent 3 upon 10 of her saving 4 chips and 1 upon 4 for her toffees what fraction of her saving did she spend तो यहां सारा की saving का है हमारी 3 upon 10 और उसने chips पर spend की है 1 upon 4 यानि chips पर उसने 3 upon 10 पार्ट अपनी saving का और 1 upon 4 पार्ट ओफीस का जो हमें बताना है कि उसने अपनी saving में से कितना पार्ट spend की यानि इसको हमें add करना है दोनों ही fraction को तो जैसे हमने question number 3 में add की हैं लग-लग denominator वाले same ऐसे ही आप यह करेंगे next question number 8 Alice brought 3 upon 4 meter of red ribbon and 5-6 meter of green ribbon find the total length इसमें भी हमें दोनों को ही add करना है next day Shalu got 1 by 2 piece of apple for her father and 1 and 1 fourth piece of apple from her mother how much total amount इसमें भी हमें add ही करना है next day Tom bought 3 upon 5 kilogram of crown nut seed he add 1 upon 10 kg of them how much was left with him यानि Tom ने क्या है 3 by 5 kg मुंफली के खरीदी तो उसमें उसमें से 1 upon 10 kg जो खाली तो अब उसके पास कितनी बची यह हमें बताना है तो यह minus करना है 3 by 5 minus 1 upon 10 two-third of the student of a class were what the fraction of student were boys in the class यह जो two-third है वो girls है student तो हमें बताना है boys की कितने student हैं तो देखिए यहां हमें दूसरा fraction नहीं दिया है इसको मैं आपको करके बताती हूँ यहां हमें नहीं बताया है कि total कितने हैं तो हम उसको माल लेते हैं one ठीक है total students हम माल लेते हैं one है हमारे ठीक है और यहां girls students कितनी है हमारी two-third यानि इस one का two-third पार्ट है तो हमें boys students निकालने हैं तो उसको क्या करना होगा total student में minus one minus two-third तो देखिए three बंजद three so यहां गया three minus two यानि यहां multiply कर लेते हैं simply और इसमें से minus कर देंगे नीचे हमारा three रहे गया तो यहां गया three minus two is one upon three यानि कितने boys हैं one upon third part boys हैं और two upon third part girls student है किसी भी total में से next है question number 12 Lucy school is nine upon ten kilometer for her house she walked some distance and then took bus for three by four kilometer to reach the school how far did she walk यानि उसका school nine upon ten kilometer दूर है उसके घर से तो उसने कितना चला कुछ दूर चलती है और फिर उसमें बस ले लेती है जिसमें three upon five kilometer reach the school यानि nine upon ten में से हमें three upon five को माइनिस करना है उसके बाद हमें उसका distance मिल जाएगा next question number 13 Lisa had a rail of thread having thirty two three fifth meter of thread twenty four fifth meter of thread was used in stitch her clothes how much length of the thread is left so यहाँ भी minus करना है इसको में solve करके बता रही हूं आपको यह है हमारा thirty two Lisa had thread thirty two three fifth meter or वहीं she uses in clothes उसने clothes बनाने में use कर लिया कितना twenty four fifth meter thread तो left thread निकालना है हमें जिसके लिए हम minus करेंगे thirty two three fifth minus twenty four fifth यह minus है तो देखिए पहले यह mixed fraction को simple fraction में change करेंगे तो five two is a ten और three में carry गया five three is a fifteen और sixteen तो यह आया one hundred sixty में three add कर लीजिए तो one hundred sixty three हो गया यह अपॉन five अब minus का sign लगा देंगे twenty में five का multiply किया तो hundred plus four तो one hundred four upon five अब देखिए दोनों ही जो denominator है same है उसको direct हम minus करेंगे one hundred sixty three minus one hundred four तो यहां thirteen minus four is nine और five तो यहां fifty nine upon five तो कितना थ्रेड उसका बचा हुआ है fifty nine upon five और चाहे तो अगर हम हमें क्योंकि mix fraction में दिया था तो इसको mix fraction में भी change कर सकते हैं डिवाइड देंगे five one hundred five फिन nine में डिवाइड देंगे five one hundred five कितने remainder रहे four तो यह आगया हमारा eleven four fifth meter